भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की, Chhattisgarh महतारी की, Chhattisgarh महतारी की, मां बिमलेश्वरी की, मां बिमलेश्वरी की जय जोहार। मंच पर उपस्थित भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और Chhattisgarh शासन के deputy C M Shri Vijay Sharma ji, मंत्री Chhattisgarh शासन श्री लखन देवांगन जी, राजेश मूणत जी, पूर्व सांसद श्री अभिषेक सिंह जी, प्रदीप गांधी जी, श्री अशोक शर्मा जी, लोकसभा के प्रभारी श्री नारायण चंदेल जी, लोकसभा के संयोजक श्री मधुसूदन यादव जी, भारतीय जनता पार्टी के जिला पंचायत की अध्यक्ष श्रीमती गीता साहू जी और लोकप्रिय प्रत्याशी श्री संतोष पांडे जी और उपस्थित भारतीय जनता पार्टी के सभी पदाधिकारीगण, उपस्थित बहनों और भाइयों, आज मुझे Chhattisgarh की इस प्रतिष्ठित राजनांदगांव से Chhattisgarh की जनता का आह्वान करने का अवसर प्राप्त हो रहा है। बहनों और भाइयों, आज जब प्रातः मैं लखनऊ से रायपुर के लिए प्रस्थान कर रहा था तो कुछ पत्रकारों ने मुझसे पूछा कि आज आप Chhattisgarh जा रहे हैं, क्या कहना चाहते हैं? मैंने कहा भाई छत्तीसगढ़िया और सबसे बढ़िया। लोगों ने कहा कैसे?
मैंने कहा भी ननिहाल किसको अच्छा नहीं लगता है, और छत्तीसगढ़ तो छत्तीसगढ़ तो हमारे आराध्य प्रभु श्री राम का ननिहाल है, माता कौशल्या का मायका है। जितने अभिभूत उत्तर प्रदेश वासी और देशवासी हुए हैं, अयोध्या में पांच सौ वर्षों के बाद रामलला आगमन, रामलला के पुनर्आगमन पर उससे ज्यादा खुशी छत्तीसगढ़ वासियों को है। और इसीलिए तो छत्तीसगढ़ के बहन और भाई जहां अभिभूत हैं, आनंदित हैं, वहीं मुझे छत्तीसगढ़ के अपने बहन भाइयों के साथ आज चुनावी सभाओं के माध्यम से संवाद बनाने का अवसर प्राप्त होगा। तो स्वाभाविक रूप से जो प्रभु के आगमन पर अभिभूत हो, आनंदित हो, उनसे बढ़िया दूसरा तो नहीं होगा। और इसलिए मैंने कहा छत्तीसगढ़िया तो सबसे बढ़िया। बहनों और भाइयों, छत्तीसगढ़ अपनी पहचान आज से नहीं, हजारों वर्षों से अपनी इस विरासत का संरक्षण करती आ रही है। सरकारों ने उपेक्षा की होगी, लोगों ने तमाम प्रकार के गलत तरीके से यहां की छवि को प्रस्तुत करने का प्रयास किया होगा, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकारें छत्तीसगढ़ के अंदर या केंद्र में श्रद्धेय अटल जी की सरकार रही हो या फिर पिछले दस वर्ष में प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व की सरकार, जिस मजबूती के साथ छत्तीसगढ़ को उसकी पहचान दिलाने के लिए प्रतिबद्ध दिखाई देती है, वह अभिभूत करने वाली है। और इसलिए बहनों और भाइयों, आज हम सब आपके पास आए हैं आपसे कहने के लिए, आपने देखा होगा जो काम अयोध्या में हुआ है, प्रभु रामलला पांच सौ वर्षों का इंतजार समाप्त करके फिर से अयोध्या में उनका आगमन हुआ है। क्या ये काम कांग्रेस के लोग कर पाते क्या? क्या ये काम कांग्रेस के लोग कर पाते क्या? देखो, जब भगवान राम को चौदह वर्ष का वनवास हुआ था तो उन्होंने उस समय भी उस कालखंड का उपयोग भी कहां किया। सबसे पहले जब अपने स्वयं के अयोध्या से उनको वन के लिए जाना पड़ा तो उन्होंने इसी छत्तीसगढ़ की तरफ रुख किया, क्योंकि ननिहाल नजदीक था। और पहले चित्रकूट आए और फिर ही दंडकारण्य होते हुए पंचवटी की तरफ गए।
और उस समय भी उनके सामने चुनौती थी, और चुनौती यही थी कि उस समय भी रावण के कुछ राक्षस रावण के कुछ राक्षस उस समय इस पूरे क्षेत्र को, यहां के ऋषि मुनि और ज्ञान और आराधना में रत, उस समय की साधना में रत ऋषि मुनियों को परेशान करते थे, वहां के सभ्य समाज को प्रताड़ित करते थे। उनकी सुरक्षा का दायित्व उस कालखंड में हजारों वर्ष पहले प्रभु राम ने अपने कंधे में ली थी कि नहीं, निश्चरहीन करो मई का संकल्प लेकर के उन्होंने इसी धरती पर इसको राक्षस विहीन करने का जो संकल्प लिया, उसी का परिणाम था कि लंका के राजा रावण को भी अंततः अपनी पूरी खानदान के साथ दूसरे लोक के लिए प्रस्थान करना पड़ा था। बहनों और भाइयों, प्रभु राम की इस महिमा की भूमि Chhattisgarh में आकर के कौन लोग अभिभूत नहीं होंगे। जब रायपुर में भगवान राम का मंदिर बन रहा था, डॉक्टर रमन सिंह जी उस समय यहां के मुख्यमंत्री थे। उस समय उन्होंने कहा था, मंदिर बनाते समय कहा कि अयोध्या में भी नहीं बन पाया, लेकिन हम पहले Chhattisgarh में बना रहे हैं भगवान राम का मंदिर। तो मैंने कहा पहले तो ननिहाल में ही बालक आता है, जब अयोध्या पे Chhattisgarh में रामलला आ जाएंगे तो अयोध्या में भी अब मंदिर बनने से कोई रोक नहीं पाएगा। बहनों और भाइयों, अगर अयोध्या में रामलला का प्रकटीकरण हुआ है, फिर से रामलला पांच सौ वर्षों का इंतजार समाप्त करते हुए आए हैं, तो यह मोदी जी के कारण, प्रधानमंत्री मोदी जी के कारण। कांग्रेस के लोग तो क्या कहते थे? कहते थे राम हुए ही नहीं। कांग्रेस के लोग क्या कहते थे? राम हुए ही नहीं। जब राम हुए ही नहीं तो गांधी जी क्या कहते थे? हे राम, अंत में उन्होंने कहा था रघुपति राघव राजा राम। गांधी जी के नाम पे जिन लोगों ने जीवन भर सत्ता की सत्ता भी आई, वे लोग राम के अस्तित्व पर प्रश्न खड़ा कर रहे हैं। बहनों और भाइयों, ये केवल राम के अस्तित्व पर प्रश्न खड़ा करने की कुप्रति प्रवृत्ति नहीं, यह भारत के अस्तित्व पर प्रश्न खड़ा करने का कांग्रेस का कुत्सित चेष्टा थी। और यही कारण था कांग्रेस ने Chhattisgarh को जब अवसर मिला पूरी तरह लूटने का कोई अवसर वे लोग चूके नहीं।
कोई अवसर चूके नहीं। भारतीय जनता पार्टी की सरकारों ने, चाहे वह डॉक्टर रमन सिंह की Chhattisgarh की सरकार रही हो, चाहे वह वर्तमान में श्री विष्णुदेव साय के नेतृत्व की सरकार हो, इन लोगों ने यहां के गरीबों के लिए, पिछड़ों के लिए, वनवासी आदिवासियों के लिए, उनके उत्थान के लिए प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में और श्रद्धेय अटल जी के नेतृत्व में जो योजनाएं बनाई थी, कांग्रेस ने अपने पांच वर्ष के कुशासन में ही उन्हें पूरी तरह समाप्त करने का प्रयास किया, पूरी तरह समाप्त करने का प्रयास किया। और मुझे तो बताया गया कि इस प्रतिष्ठित सीट पर कांग्रेस ने यहां के पूर्व मुख्यमंत्री को, श्री Bhupesh Baghel को ही अपना प्रत्याशी बनाकर के उतारा है। यानी जिनके ऊपर पहले से ही शराब घोटाले का, कोयला घोटाले का, पब्लिक सर्विस कमीशन के घोटाले का, डी एम एफ घोटाले का, गोठान घोटाले का और महादेव ऐप के घोटाले का आरोप हो और एफ I R भी लॉन्च हो चुकी हो, और व्यक्ति पूरी ठसक के साथ चुनाव लड़ने का दुस्साहस कर रहा है। इसका मतलब वह ये मान के चलता है कि हम कितना भी बड़ा अपराध करेंगे तो हम लोग समाज की आंखों में धूल झोंक करके सत्ता त्याग लेंगे। अब नहीं होने वाला है। ये नया भारत है, नया भारत। नए भारत में घोटालेबाज नहीं चलेंगे, नहीं चलेंगे। बहन और भाइयों, घोटाले की हद तो शराब घोटाला, कोयला घोटाला, ये तो कांग्रेस की प्रवृत्ति थी। Bhupesh Baghel जी ने तो अपने शासनकाल में गोबर का भी घोटाला कर डाला। आप सोचो, जिन गरीबों को खाद के लिए पैसा मिलना चाहिए था, यूरिया दुनिया के अंदर मिल रही है तीन हजार रुपए बोरे में, वही तीन सौ रुपए में भारत के अंदर भारत की सरकार, मोदी सरकार दे रही है। लेकिन ये तो यहां पर कांग्रेस की सरकार ने गोबर का भी घोटाला कर डाला। बहनों और भाइयों, यहां पर मैं सोचता हूं कभी कभी गौ माता को भी तस्करों के हवाले कर दिया गया था, कसाईयों के हवाले कर दिया गया था। लव जिहाद की घटनाओं को पूरी तरह छूट दे दी गई थी।
एक सामान्य भुवनेश्वर साहू के साथ किस प्रकार की घटनाएं घटित हुई थी, उसके पिता ईश्वर साहू, Chhattisgarh की जनता का मैं अभिनंदन करूंगा कि उन्हें विधायक बना करके लोगों ने भुवनेश्वर साहू को सच्ची श्रद्धांजलि अर्पित की, क्योंकि भुवनेश्वर साहू की एक ही गलती थी, उसने लव जिहाद का विरोध किया था, कांग्रेस सरकार की तुष्टिकरण की नीति का विरोध किया था और उस शख्स से लड़ते लड़ते अपने आप को बलिदान कर दिया था। बहनों और भाइयों, यहां की जनता जनार्दन ने स्वर्गीय भुवनेश्वर साहू को श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए उनके पिता ईश्वर साहू को विधायक बना करके उनकी स्मृतियों को जीवंत बनाने का काम किया है। बहनों और भाइयों, ये कांग्रेस घोटाले का नाम है, ये कांग्रेस आतंकवाद का नाम है, ये कांग्रेस नक्सलवाद का नाम है। जिस उम्र में युवाओं के हाथ में टैबलेट होना चाहिए, अच्छी पुस्तक होनी चाहिए, दुनिया को आगे बढ़ाने का जज्बा होना चाहिए, ये कांग्रेस ने उस उम्र के इन बच्चों के हाथों में तमंचे पकड़ा दिए और तमंचे पकड़ा करके भारत के खिलाफ ही उन्हें लड़ने के लिए नक्सलवाद के नाम पर, आतंकवाद के नाम पर, उग्रवाद के नाम पर उकसाने का कार्य किया। बहनों और भाइयों, अब ये देश मोदी जी के नेतृत्व में कार्य कर रहा है और आपने दस वर्ष में बदलते हुए भारत को देखा होगा, बदलते हुए भारत को देखा होगा। दस वर्ष में क्या ये कभी हुआ? ये कभी हो पाया देश के अंदर? बहनों और भाइयों, Chhattisgarh की डॉक्टर रमन सिंह जी के नेतृत्व की पहली सरकार थी जिन्होंने एक रुपए किलो चावल यहां के गरीबों को, यहां के आदिवासी वनवासियों को देना प्रारंभ किया था। और मोदी जी के नेतृत्व की सरकार पिछले चार वर्ष में अस्सी करोड़ भारतीयों को फ्री में राशन की सुविधा का लाभ प्रदान कर रही है। कांग्रेस की सरकार के समय गरीब भूखों मरता था, भूखों मरता था, किसान आत्महत्या करता था, नौजवान पलायन करता था, महिलाओं के सामने अपनी सुरक्षा का संकट था। मोदी जी के नेतृत्व में अस्सी करोड़ गरीबों को फ्री में राशन की सुविधा का लाभ, साठ करोड़ गरीबों को पांच लाख रुपए की स्वास्थ्य बीमा का, आयुष्मान भारत का कवर हर वर्ष पांच लाख रुपए की। यही नहीं, पचास करोड़ गरीबों के लिए जनधन अकाउंट खोल दिए गए। जो पैसा कमीशन खोरी का कांग्रेसियों की प्रवृत्ति का हिस्सा था, मोदी जी ने जनधन अकाउंट खोल करके उसको पूरी तरह पूरी तरह उस पर रोक लगाने का काम किया। बहनों और भाइयों, बारह करोड़ अन्नदाता किसानों को प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि का लाभ, बारह करोड़ गरीबों के घर में शौचालय का निर्माण, दस करोड़ महिला स्वयंसेवी समूहों को आर्थिक स्वावलंबन के मार्ग पर अग्रसर करने का कार्य। बहनों और भाइयों, दस करोड़ गरीबों के घर में उज्ज्वला योजना का रसोई गैस का सिलेंडर भी पहुंचा दिया गया। चार करोड़ गरीबों के मकान मोदी जी के नेतृत्व में देश में बने। उत्तर प्रदेश ने छप्पन लाख गरीबों के मकान बनाए, लेकिन Bhupesh Baghel की सरकार ने अठारह लाख गरीबों को Chhattisgarh के अंदर मकान से वंचित किया था, क्योंकि मोदी जी पैसा देना चाहते थे लेकिन Bhupesh Baghel उसको लेना नहीं चाहते थे। इन गरीबों को मकान देने का, मकान न मिले, इसका दोष भी अगर किसी के ऊपर है तो कांग्रेस की सरकार के ऊपर है। ढाई करोड़ गरीबों के घर में बिजली पहुंचाने का काम हुआ, हर घर नल की योजना लागू हुई। बहनों और भाइयों, ये सभी कार्य मोदी जी के नेतृत्व में एक नए भारत का दर्शन। कश्मीर में आतंकवाद की ताबूत पर अंतिम कील ठोकने का काम हुआ, धारा तीन सौ सत्तर समाप्त हुई तो तीन तलाक की कुप्रथा को भी सदैव के लिए समाप्त किया गया। और आज इसीलिए भारतीय जनता पार्टी आपके पास आई है कहने के लिए कि यहां के गरीब किसानों से धान को अतिरिक्त बोनस देकर के खरीदने की परंपरा को जो डॉक्टर रमन सिंह जी ने तय किया था, उस परंपरा को कांग्रेस सरकार ने बाधित किया। श्री विष्णुदेव साय के नेतृत्व की भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने फिर से उसको जीवित करके यहां के अन्नदाता किसानों को फिर से आर्थिक रूप से संबल देने का काम किया। अठारह लाख गरीबों को मकान देने जा रही है भारतीय जनता पार्टी की सरकार। और बहनों और भाइयों, मोदी जी ने तो कहा है जो अस्सी करोड़ गरीबों को हम राशन दे रहे हैं, अगले पांच वर्ष तक हम निरंतर जारी रखेंगे। मोदी जी ने यह भी कहा है तीन करोड़ गरीबों को अन्य मकान देंगे। मोदी जी ने यह भी कहा है कि जितनी भी गरीबों के लिए योजनाएं हैं इसमें और तेजी के साथ हम आगे बढ़ने का काम करेंगे। लेकिन बहनों और भाइयों, आज मोदी जी ने कहा है इस देश को दुनिया की एक बड़ी ताकत बनाना है। विकसित भारत, आत्मनिर्भर भारत, ग्लोबल लीडर भारत।
एक ऐसा भारत जहां हर नागरिक के चेहरे पर चमक हो, हर नागरिक अपने आप को सुरक्षित महसूस करे, बेटी हो या व्यापारी, इन सबको सुरक्षा की पूरी गारंटी हो। और यह कार्य केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी दे सकती है। बहनों और भाइयों, आपकी आस्था का सम्मान भी केवल और केवल भारतीय जनता पार्टी कर सकती है। मैं पूछना चाहता हूं, क्या कांग्रेस के लोग फ्री में राशन दे पाते क्या? क्या कांग्रेस के लोग अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण कर पाते क्या? क्या कांग्रेस के लोग नक्सलवाद की समस्या का समाधान कर पाते क्या? क्या कांग्रेस के लोगों के द्वारा बेटी और व्यापारी को सुरक्षा प्रदान करने का प्रयास हो सकता है क्या? कभी नहीं हो सकता है। ये कांग्रेस तो समस्या का नाम है, ये समस्या देती है। भारतीय जनता पार्टी समाधान का नाम है और भारतीय जनता पार्टी के इसी समाधान को लेकर के आज हम सब आपके पास आए हैं कि मोदी जी को आपने दो कार्यकाल दिए हैं, तीसरा कार्यकाल भी सौंपिए। बहनों भाइयों, अभी देश के अंदर चुनाव हुए हैं, एक सौ दो लोकसभा सीटों पर चुनाव हुए हैं। पूरे देश के अंदर एक ही लहर है, एक ही आवाज है, और वह आवाज है कि फिर एक बार, फिर एक बार, फिर एक बार मोदी सरकार। तो फिर एक बार मोदी सरकार की जो गूंज है, उस गूंज को Chhattisgarh में भी हमें गूंजायमान करना है। सहमत हैं? सहमत हैं? सभी सहमत हैं? पीछे तक मुझे बताओ, थोड़ा हाथ खड़ा करके, सभी लोग सहमत हैं? सभी लोग सहमत हैं? भारतीय जनता पार्टी ने मोदी जी के प्रतिनिधि के रूप में इस राजनांदगांव में श्री संतोष पांडे को फिर अपना प्रत्याशी बनाकर के उतारा है। सभी लोग सहमत हैं ना? छब्बीस को चुनाव होने हैं और बहनों और भाइयों, छब्बीस के चुनाव में आप सबको संतोष पांडे और मोदी जी का प्रतिनिधि बनकर के घर घर जाना होगा। सहमत है ना? सहमत है? जाएंगे, विजयी बना के लाएंगे। जो लोग जातिवाद के नाम पर और अन्य तमाम वाद के आधार पर यहां बांटना चाहते हैं, उनको दरकिनार करेंगे। सभी लोग सहमत हैं? सभी लोग सहमत हैं? कमल चुनाव चिन्ह पर विजयी बना के भेजेंगे। बहनों और भाइयों, आप सबसे मेरी अपील है, किसी संतोष पांडे जी को कमल चुनाव चिन्ह पर भारी बहुमत से विजयी बनाने का आप कार्य करेंगे। आप सब मेरे साथ बोलेंगे, भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की।